वैसे यार दिल से ना बहुत ज्यादा खुशी मिलती है जब हम देखते हैं कि कोई इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड एकदम अलग लेवल पे ऑपरेट कर रहा है, काफी अच्छा काम कर रहा है। और यहां पे कुछ ऐसा ही काम किया है lava ने, क्योंकि यहां पे ये लेके आ गए हैं lava Agni 2 5G phone. और ये इस गोल बॉक्स में इसलिए ही आया है बिकॉज यहां पे भी कर्व है और lava भी बोलता है कि this phone is ahead of the curve. और यही हम चेक करने वाले फिलहाल इस वीडियो में कि कैसा है ये Agni 2 5G phone, क्या क्या ये फीचर्स लेके आता है, क्या क्या कुछ यूनिक एलिमेंट्स लेके आता है इस प्राइस ब्रैकेट में। Because I must tell you this phone packs a lot. आप कीजिए लाइक और शेयर, और हम पता लगाते हैं इस स्पेशल पैकेजिंग में lava Agni 2 ने क्या कुछ पैक किया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। तो यार देखो, अ, काफी ऐसा कस्टमाइज्ड सा बॉक्स है, अहेड ऑफ द कर्व यहां भी लिखा है, Technical Guruji यहां पे लिख के दिया है, मतलब बेसिकली एकदम ऐसा एक्सक्लूसिव सा एक्सपीरियंस है। इधर अगर आप देखोगे तो यहां पे लिखा है Agni 2, again ahead of the curve की हम बात कर रहे हैं। और ये कुछ ऐसे तिलस्मी तरीके से ओपन होता है। वैसे यहां पे अगर हम इसको निकाल लें तो this is the actual retail unit of Lava Agni 2 phone. और अगेन इतना मोटा डब्बा देख के भैया खुशी इस बात की मिलती है कि अंदर जरूर हमारे पास में सारे के सारे जो आइटम्स हैं वो मिलने वाले हैं। जहां पे एक अच्छी बात lava के फोन्स में लिखा होता है साइड में ProudlyIndian, and this phone really makes us proud I believe. अगर हम दोस्तों बात करें, ओह अच्छा मैं तो इसको ऐसे निकाल रहा था, तो वही ऐसे ओपन होगा दोस्तों। यहाँ पे ये हमारे पास में रखा है सबसे पहले इस विरिडियन ग्लास कलर में आने वाला lava Agni 2 फोन। इसी के साथ अगर हम देखेंगे तो we have this, and this card it tells us a lot about Lava's promise, because यहां पे बात हो रही है फ्री फोन रिप्लेसमेंट की, वो भी घर बैठे। आपको बताऊंगा वीडियो में इसके बारे में आगे क्या डिटेल्स हैं। Then we have this section with a SIM tray ejector tool और एक case of course for the protection. 66 watts का टाइप सी आउटपुट वाला, which is a very good thing, एक power adapter to charge the phone, basically to fast charge the phone. And finally हमारे पास में है, ओ फाइनली नहीं, एक और आइटम भी है नीचे, ए, ये है एक USB C to C cable and, uh, ये है एक adapter to connect your standard headphones. तो बेसिकली अच्छी बात लगी यार, देखिए इतना सब कुछ पैक कर दिया है बॉक्स में। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं फोन की, भाई this phone definitely feels premium. हम इसको बूट करते हैं, आई होप कि इसमें बैटरी हो। lava आ चुका है और आप देखो ध्यान से, और हम पता लगाते हैं फिर अंदर घुस के कि क्या क्या चीजें पैक हुई हैं इसी फोन में।
Guys, I must say full marks to Lava, you know, to achieve something like this, because ये फोन जो है ये बहुत ज़्यादा आपको you know एकदम एक तो पहली बात तो काफ़ी स्लीक लगता है because of of course the dual curve design, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम भी फील होता है because of this kind of you know matte glass finish पीछे की तरफ, जो कि अक्सर ब्रांड्स काफ़ी ज़्यादा प्राइस पॉइंट पे जाने के बाद में भी नहीं दे पाते हैं। लेकिन यहाँ पे this phone definitely feels like एक flagship phone and it you know definitely gives you this proudly feeling कि यार ये फोन एक इंडियन ब्रांड ने बनाया है। तो I mean अगर हम बात करें इस फोन के डिजाइन के बारे में ही ना, तो हमारे पास में ड्यूअल कर्व डिजाइन है because screen भी है ड्यूअल कर्व्ड और जो बैक पैनल है वो भी आपको पूरा ऐसा कर्व के साथ मिलता है। On the side we have ये पावर बटन, साथ में वॉल्यूम रॉकर है, ऊपर हमारे पास में सेकेंडरी माइक्रोफोन है, left side is completely clean. Phone में नीचे हमारे पास में एक सिम ट्रे है, then we have the primary microphone, USB C port and speaker grill, और पीछे यहाँ पे इस अगेन मैट फिनिश ग्लास पे हमारे पास में lava 5G की ब्रांडिंग है और ये आता है सर्कुलर अरे में एक क्वाड कैम सेटअप के साथ में, जहां पे जो प्राइमरी कैमरा है वो आता है 50 मेगापिक्सल्स वाला with 1 micron pixel size. Will talk about you know the cameras in detail. और सामने of course we have this gorgeous AMOLED screen. ये एक 6.78 इंचेस का कर्व्ड AMOLED screen है, of course full HD plus panel है, जहां पे ये सपोर्ट करता है अप टू 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट। और you know जो आपको बेजल्स मिल रही हैं काफी मिनिमल स्क्रीन के चारों तरफ, मतलब अगर आप देखोगे ना तो काफी कलरफुल, वाइब्रेंट, ब्राइट, इमर्सिव ये डिस्प्ले है। और इसके ऊपर शॉर्ट सेंसेशन अल्फा ग्लास की प्रोटेक्शन है, तो वैसे तो करना नहीं चाहिए बट एक बार ट्राई कर लेते हैं ना, नथिंग, मतलब सब कुछ सही है, कोई टेंशन नहीं है। तो यहाँ पे जो स्क्रीन है वाइड वाइन एल वन को भी फोन सपोर्ट करता है, तो आपको पूरा मजा देगा in terms of you know any kinds of content जो भी आप देखना चाहते हैं। और साथ में H D R, H D R ten, H D R ten plus को पूरा सपोर्ट करता है with over a billion colours. तो आपको एक अच्छा इमर्सिव एक्सपीरियंस मिल जाएगा इस फोन को यूज करने में। एंड then again यहाँ पे हमारे पास में पंच होल स्टाइल का ये डिजाइन है, तो काफी इमर्सिव भी है। ऊपर खैर सेल्फी कैमरा है, बरो बाद में बात करते हैं, लेकिन screen just to begin with it feels premium, quite colourful. और ये जो डिफॉल्ट वॉलपेपर है ये भी काफी रंग बिरंगा है, which kind of you know helps in showing you कि भाई ये स्क्रीन जो है वो कितना अच्छे से आपको पूरा कलर्स का मजा देगा। जो प्रोसेसर इसके अंदर लगा है वो है Dimensity 7050 processor, although it's kind of quite similar to Dimensity 1080, but then again it's very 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 powerful chip. और ये इंडिया का पहला फोन है to come with the Dimensity 7050 processor, तो आपको परफॉर्मेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं मिलने वाली है। जहां पे साथ में एक ही वेरिएंट ये लेके आता है, which is very good to see, because हमारे पास में है एट जीबी की रैम, साथ में ऑफकोर्स उसको आप एक्सपैंड कर सकते हो you know आठ एक्स्ट्रा जीबी की वर्चुअल रैम के साथ, तो टोटल मतलब टेक्निकली सोलह जीबी की RAM, but then again eight GB RAM और टू फिफ्टी सिक्स जीबी की स्टोरेज। तो मतलब स्टोरेज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी कोई टेंशन नहीं है। और यहाँ पे फिर हमारे पास में क्योंकि ये वेपर चैम्बर वगैरह लेके आता है तो आपको बहुत एक अच्छी परफॉर्मेंस मिलने वाली है। आप इस फोन को नॉर्मली यूज करें या अगर आप गेम्स खेल रहे हैं, एनीथिंग you do, आपको इस फोन में एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। और जो अच्छा एक्सपीरियंस है ना वो इस फोन के सॉफ्टवेयर के साथ में भी आपको मिलने वाला है। मतलब एक क्लीन एंड्रॉइड का हमको मजा मिलता है यार। मतलब you know companies अक्सर वो जो ब्लोट पूरा फोन में भर के दे देती हैं, रैंडम टेढ़ी मेढ़ी ऐप्स, अजीब अजीब से गेम्स, अजीब अजीब से नोटिफिकेशंस, मतलब यहाँ पे एटलीस्ट आपको वो कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलने वाली है। अगर आप देखोगे तो कुछ भी आपको ऐसा नहीं मिलता है जो कि प्री इंस्टॉल्ड है और जहां पे मतलब you know आपको लगे कि यार आ, मतलब ये क्या देख रहा हूं। तो Lava is delivering on its promise. हमारे पास में है फिलहाल क्लीन एंड्रॉयड थर्टीन इस फोन में, जहां पे lava is guaranteeing कि हमको एंड्रॉयड फोर्टीन और फिफ्टीन का मजा मिलेगा। साथ में तीन साल तक क्वार्टरली सिक्योरिटी अपडेट्स भी मिलेंगे। तो we you know all must appreciate कि ये जो lava एफर्ट कर रहा है यार। हमारे पास में इस फोन में पैक्ड है एक फोर्टी सेवन हंड्रेड एम एच की बैटरी और ये सपोर्ट करता है ऑफकोर्स सिक्सटी सिक्स वॉट्स की फास्ट चार्जिंग को। और as per you know the numbers from Lava, आप चार्ज कर पाएंगे फोन को फिफ्टी परसेंट तक केवल सोलह मिनट्स में। तो मतलब आपको एक अच्छी एंड्योरेंस मिलने वाली है और साथ में फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी है। और यहां पे अब अगर हम बात करते हैं इस कैमरा के बारे में, because camera again is one of the important points for this phone, because देखो दिखने में ही you know it kind of shows कि मेन फोकस कैमरा पे भी है। हमारे पास में क्वाड कैम सेटअप है। जो प्राइमरी कैमरा है वो आपको ये बीच में जो लगा हुआ मिलता है ये है प्राइमरी कैमरा, जहां पे it is of fifty megapixels और यहां पे जो पिक्सल साइज है वो वन माइक्रॉन का है। यहां पे फिर जो बाकी तीन कैमराज हैं उसमें से एक कैमरा जो है हमारे पास में वो आता है एट मेगापिक्सल्स के अल्ट्रा वाइड एंगल के साथ में। तो मतलब I mean for all the ultra wide shots, बाकी की तो आपको पता ही है two plus two macro and depth, तो we can skip those. Selfie camera जो है वो है सिक्सटीन मेगापिक्सल्स का, बट then जो आपके सामने फिलहाल सैंपल्स हैं ये सब हमने इसी फोन से क्लिक किए हैं। बेसिकली आप देख सकते हैं फ्रंट और रियर कैमरा में किस तरीके से आपको अलग-अलग जो है वो सारे, अ, फिलहाल फोटोज देखने को मिल रहे हैं। और हमारे पास में इस फोन में it's good to सी कि फोर के वीडियोस को रिकॉर्ड करने का भी ऑप्शन है टू थर्टी एफ पी एस। तो you know photography या सब चीज़ें फिलहाल you know on your screen and Lava is you know definitely I think getting serious और काफ़ी एक अच्छा इंप्लीमेंटेशन किया है in terms of camera you know in this Lava Agni two. यार जैसे जैसे इस वीडियो में हम आगे बढ़ रहे हैं ना, मतलब जितना टाइम मैं इस फोन के साथ में और ज़्यादा स्पेंड कर रहा हूँ, ये बात तो पक्की है कि आप इस फोन को डेफिनेटली अप्रिशिएट करने वाले हैं, because It shows the dedication यार, it shows कि मतलब this is definitely a very polished product from you know Lava, और we all must feel proud कि जिस तरीके से lava Agni 5G was kind of you know the first 5G phone from Lava जो पहले लॉन्च हुआ था, और अभी with this Agni 2 again we are moving towards the right direction, जहां पे अगर ऑफ कोर्स हम 5G की बात करते हैं तो ये 13 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है, वहां पे भी कोई कॉर्नर्स कट नहीं किए हैं। और यहाँ पे एंटूटू स्कोर की अगर हम बात करें तो मतलब 5 लाख के ऊपर का स्कोर है। जो इसकी X axis linear you know motor है, तो वो जो आपको वाइब्रेशन या जो फीडबैक मिलते हैं हैप्टिक्स के वो भी काफ़ी टाइट है, मतलब you know feel काफ़ी आपको एक अच्छा प्रीमियम वाला होता है। और यहाँ पे फिर lava लेके आता है the you know cherry on the top, because हमारे पास में ये फ़ोन जो है ये प्रोवाइड कर रहा है एक फ्री रिप्लेसमेंट एट होम की सर्विस। मतलब lava के जो अग्नि मित्र हैं वो डेडिकेटेड you know आपको सर्विस प्रोवाइड करने वाले हैं in case of any issues. और अगर कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम है आपके फ़ोन में तो आप घर बैठे एक रिप्लेसमेंट जो है वो एंजॉय कर सकते हैं lava की तरफ से, प्रोवाइडेड कि कोई लिक्विड या फिजिकल डैमेज नहीं है या जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं अगर वो फुलफिल होती है तो यार ये एक बहुत बड़ा क्लेम है। तो ये मैं बोलूँगा all thumbs up to Lava to kind of you know start this kind of an initiative. And talking of the price, यहाँ पे फिलहाल इसकी जो प्राइस है वो है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, बट जो लॉन्च ऑफर है जहां पे इसकी 24 तारीख से सेल स्टार्ट होने वाली है अमेजॉन डॉट इन पे, ये फोन जो है मिलने वाला है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। एंड गाइज इस प्राइस के साथ जो आपको काफ़ी सारी चीज़ें इस फ़ोन में मिल जाती है ना, जो सेगमेंट फर्स्ट बन जाती हैं you know in their own way, display या कैमरा या परफॉर्मेंस या ये सब चीज़ों का जो पूरा पैकेज है, मेरे ख्याल से एक इंडियन ब्रांड को अगर हम देखते हैं तो we all must appreciate. Design तो खैर अच्छा लगता ही है, दिस lava Agni 2। और as you know Lava says कि ये है इंडिया का अपना FirePower, तो वही ये पुष्पा वाली बात हो गई है कि ये फ़ोन समझे क्या, फ़ोन नहीं फायर है ये। तो ये है गाइज lava Agni 2। आप बताओ आपको फ़ोन कैसा लगा, आपका क्या फीडबैक है और क्या आप आगे और एक्साइटमेंट you know अपने अंदर फील कर पा रहे हैं कि यार lava फ्यूचर में क्या-क्या और इंटरेस्टिंग फोन्स वगैरह लेके आता है, because we all must say they are doing a good job now. खैर आपको अगर ये वीडियो गुड बेटर बेस्ट कुछ भी लगा हो तो नीचे, अ, कमेंट करते हुए लाइक शेयर करना मत भूलना। मैं आपसे मिलता हूं सीधा अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।